नमस्कार आपका स्वागत है दोस्तों मोरपंख के वास्तुशास्त्र और ज्योतिश शास्त्र में कई महत्वपून उपाय बताये गए हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार मोरपंख घर में शांती और सुख समरिध्धी के लिए बहुत ही उपयोगी वस्तु है इसे शास्त्रों में एक प्रकार का यंत्र ही कहा गया है, जो धन संपत्ती को आकर्षित करता है। यदि मोर पंख को घर में सही दिशा और सही स्थान पर रखते हैं, तो इससे घर में धन का आगमन होता है। संचित धन में कई गुना अधिक वृद्धी होती है। मोर पंख को घर में रखने से पैसे की आवक कई गुना बढ़ जाती है। इसके लिए आपको केवल तीन मोर पंख लेने हैं और उससे जुड़े महत्वपूर्ण वास्तु उपाय करने हैं, जिसके बारे में आज हम आपको बताएंगे। इसलिए इस महत्वपूर्ण जानकार को आप पूरा जरूर सुनें। सबसे पहले हम जानते हैं कि मोर और मोर के पंख का हमारे धार्मिक शास्त्रों में क्या महत्व बताया गया है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार मोर पंख एक चमतकारिक यंत्र होता है और इसका प्रयोग तांतरिक क्रियाओं में भी किया ज प्राचीन युग से ही मोरपंख को तांत्रिक साधनाओं में महत्वपूर्ण माना गया है। प्राचीन युग में संध्या नाम का एक असुर हुआ करता था। उसके बाद उसने स्वर्ग पर आक्रमन किया और कई देवताओं को बंदी बना लिया। लेकिन उस असुर को पराजित करने के लिए देवताओं ने एक योजना बनाई और उसके लिए उन्होंने मोर की सहाय ताली। सभी देवता और नौग्रेह मोर के पंखों में विराजित हो गए। जिससे मोर बहुत ही अधिक शक्तिशाली बन गया और विशालकाय रूप धारण करके उस मोर ने संध्या असुर पर आक्रमन कर दिया। इस युद्ध में संध्या असुर का वध हो गया और देवताओं को उनका आधिपत्य फिर से प्राप्थ हुआ। सभी देवताओं ने मोर की प्रशंसा की और उसे भी पूजनिय होने का वर्दान दे दिया। तभी से मोर को बहुत ही पवित्र माना जाता है। जिस स्थान पर भी मोर पंक होता है, वहाँ पर नौ ग्रहों का अशुब प्रभाव नहीं पड़ता है। दोस्तों केवल रिशी मुनी और देवता ही नहीं, बलकि भगवान श्री कृष्ण भी मोर की प्रशंसा करते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने मोर की श्रिष्टा का वर्णन किया है, और उन्होंने मोर के पंक को अपने मुकुट में धारण करके मोर की श्रिष्ट होने का प्रमान भी दिया है। मोर पंख के बिना भगवान श्री कृष्ण कही पर भी नहीं जाते हैं, श्री कृष्ण कहते हैं मोर शांती और प्रेम का प्रतीक है, मोर सुख समरिधी का भी प्रतीक है, मोर का पंख मनुष्य की हर प्रकार की नकारात्मक शक्ती से रक्षा करता है, केवल हिंदू धर्म में ह बलकि दुनिया के सभी धर्मों में मोर को विशेश महत्व दिया गया है। मोर पंख का प्रयोग करके मा लक्षमी को प्रसन किया जा सकता है और सुख संपन्ता को प्राप्त किया जा सकता है। अगड़े होने के कई कारण हो सकते हैं लेकिन सबसे बड़ा कारण होता है घर में नकारात्मक उर्जा का प्रवेश करना। लेकिन हमारे घर में ये नकारात्मक उर्जा आखिर कहा से प्रवेश करती है और इस नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार प्रत्येक घर में नकारात्मक उर्जा फैलाने वाली चीजे मौझूद होती है। पूजा के बाद आप ऐसा करते हैं तो आपके घर की सारी नकारात्मक उर्जा घर से बाहर चली जाएगी और आपके घर में सुक शान्ती बनी रहेगी इसी बात को ध्यान रखते हुए आज हम आपको बताएंगे की घर में वो कौन सी तीन जगह है जहाँ पर आपको मोर्पंख जरूर रखना चाहिए और इन जगहों पर अगर आप मोर्पंख रख देते हैं तो आपके घर में भी सबसे अधिक सकारात्मक उर्जा बनी रहेंगी सबसे पहली बात घर से नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए अगर घर में नकारात्मक उर्जा है और परिवार के सदस्यों की तरक्की में अडचने निर्मान हो रही है तो आप अपने मुख्यद्वार के उपर गनेश जी की प्रतिमा रखे और प्रतिमा की दोनों और मुर्पंक अवश्य रखे इससे आपके घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक उर्जा प्रवेश नहीं कर पाएगी यदि आपका मुख्यद्वार वास्तु शास्त्र के नियमों के विरुद्ध है तो आप मुख्यद्वार पर तीन मुर्पंक अवश्य रखे इससे वास् दुश समाप्त हो जाएंगे। बुरी नजर लगी है या उस पर किसी की बुरी नजर का प्रभाव पड़ा है। सामने मोरपंख रखकर दूसरे दिन उस मोरपंख को अपनी किताबों में रखना चाहिए। इससे विद्यार्थियों में एक आगरता बढ़ेगी और मा सरस्वती की कृपा बनी रहेगी। पांचवा उपाय दुष्ट शत्रों से छुटकारा पाने के लिए। अगर कोई शत्रो जानबूच कर आपको परेशान कर रहा है और बार-बार आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास करता है। तो मंगलवार के दिन हनुमान जी की मस्तक का सिंदूर मोरपंख पर लगाए और सुभा के समय बिना नहाए ही इसे बहते हुए जल प्रवाह में अथवा कुवे में डाल दे। इससे शत्रों से छुटकारा मिलता है। छटी बात मनवांचित फल प्राप्ती के लिए अगर मन की कोई इच्छा अधूरी है, कई दिनों तक कोशिश करने के पश्चात भी मनवांचित फल प्राप्त नहीं होता है। कारियों में बार-बार रुकावट आ रही है, तो आप राधा कृष्ण के मंदिर में जाकर भगवान श्री कृष्ण को मोरपंख चड़ाए। अथवा घर में ही श्री कृष्ण की मूर्ती पर मोरपंख लगाए और अपनी इच्छा उनके सामने प्रकट करे। सातवी बात अगर पती-पत्नी के बीच तनाव हो। अगर घर के अंदर क्लेश है, पती-पत्नी के बीच बार-बार जगड़े होते हैं। आपसी प्रेम कम होने लगा है, तो उनके बेडरूम में दक्षिन पूर्व की दिशा में मोरपंख रख देना चाहिए। इससे दोनों के बीच में प्रेम बढ़ेगा और आपसी मनमुटाफ कम होगा। आठवा उपाय धन में वृद्धी के लिए। अगर धन की कमी है, अचानक धन खर्च हो जाता है, तो घर में तिजोरी अवश्य बनाएं। तिजोरी रखते समय ध्यान रहे। तिजोरी को इससे घर में सुख समरिध्धी आती है और धन की कमी महसूस नहीं होती है। यदि धन की समस्या आ रही है, तो घर के अगने कोन में अर्थात दक्षिन पूर्व दिशा में अपनी कमर से उपर कंधे की उचाई पर दो मोर पंख शुकल पक्ष में लगाएं। जल्दी ही धन प्राप्ती के नए अवसर प्राप्त होने लगेंगे। नौवा उपाए। आप किसी भी शुभ दिन मोर का एक पंख लेकर घर के किसी ऐसे स्थान पर रखे जहां पर आने जाने वाले लोगों की नजर सबसे ज्यादा पड़ती है। असल में मोर का पंख नकारात्मक को अवशोशित करता है। इसलिए आपको इसको ऐसे स्थान पर लगाना चाहिए जहां ये सभी को नजर आए। मोर के पंख का ये उपाय ना सिर्फ आपको बलकि आपके घर के सदस्यों के जीवन में भी सुख और समरिध्धी जरूर लेकर आएगा। तो दोस्तों इस प्र की कृष्ण लिखना न भूले, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे। आप सभी का धन्यवाद।